अब आपका केस लग गया है, भगवान ना करे, मैं चाहूँगा किसी का केस ना लगे, पर मेरे चाहने से दोस्तों ये रुक नहीं सकता। आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि आईटीआर को सही भरें, तरीके से भरें और मैचिंग करके भरें। पाँच सौ पाँच सौ रुपये में आप जो भरवाते हो ना, उसके बाद यहाँ पे लगते हैं फिर पच्चीस हज़ार रुपये। क्यों? पाँच सौ रुपये में आपसे बात नहीं करता, बैंक स्टेटमेंट नहीं मांगता, आपका रिकॉर्ड चेक नहीं करता, आपसे डिस्कशन नहीं करता, आपको कंप्यूटेशन देख के वेरीफाई नहीं करवाता, किस नेचर में आईटीआर भरनी ये नहीं पता, कौन सा फॉर्म भरना ये नहीं पता। पाँच सौ रुपये में फटाफट आईटीआर भरी, खत्म बात। वेरिफिकेशन भी नहीं होती कई केसों में तो तब इस तरह के केस आते हैं और हमें इन चीज़ों को झेलना पड़ता है। अब कैसे होगा दोस्तों, सबसे पहले आपका कंप्यूटर में सिलेक्ट हो जाएगा केस ऑटोमेटिक, 143 का 2 का नोटिस आएगा आपके पास पहुंच गया, यानी कि आपका केस सिलेक्ट हो गया। अब आपको ये केस करना पड़ेगा। फिर आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा। 142 वन में एक क्वेश्चन आता है जिसमें मैंने बताया ना पीछे भी, बैंक स्टेटमेंट दे दीजिए, बैलेंस शीट दे दीजिए, कंप्यूटेशन दे दीजिए, जिसके बेस पे वो फर्दर क्वेरी निकालेगा, यानी कि इंट्रोगेशन चालू हो गया। अब आप डिटेल को सबमिट करोगे, सब कुछ ऑनलाइन है दोस्तों। कई लोग मेरे से कहते हैं सर कर देंगे ना, डिपार्टमेंट में जाके देख लेंगे क्या है। ऑनलाइन केस है, प्राइम मिनिस्टर की अप्रोच भी लग जाएगी तो भी नहीं पता चलेगा केस कहाँ चल रहा है कहाँ नहीं चल रहा है। सारा काम ऑनलाइन है, कुछ नहीं पता चलेगा कहाँ है कहाँ नहीं है। हो सकता है अगर आप इनकम टैक्स ऑफिसर हो ना, तो हो सकता है आप अपना केस खुद ही कर रहे हो और आपको भी नहीं पता होगा। इतना अच्छा सिस्टम डिपार्टमेंट ने बनाया है, तो इस चक्कर में मत रहना कि मैं मैनेज कर लूँगा, कुछ नहीं होगा, सारा काम ऑनलाइन है। फिर यहाँ पे आखिरी में दोस्तों अगर सेटिस्फाई हो गया तो वो ऑर्डर पास करेगा, ऑर्डर आएगा आपके पास वन फोर्टी थ्री थ्री लिखा हुआ होता है उसके ऊपर। अगर सबको ठीक रहा तो नील का बनाएगा, एन I L नील, यानी कि उसमें लिखेगा वो कि असेसी ने I T R file करी थी एक करोड़ की, मैंने सारी डिटेल वेरीफाई कर ली है, I T R को मैं एक्सेप्ट कर रहा हूं और मैं उसकी इनकम भी एक करोड़ की ही मान रहा हूं। लेकिन अगर वो सेटिस्फाई नहीं हुआ तो लिखेगा I T R एक करोड़ की फाइल करी है, लेकिन पंद्रह लाख का एक लोन था जो सस्पिशियस है, वेरिफिकेशन नहीं हो पाई, अब मैं I T R की इनकम को एक लाख नहीं, एक करोड़ नहीं, एक करोड़ पंद्रह लाख मान रहा हूँ, पंद्रह लाख का एडिशन कर रहा हूँ, उसके ऊपर टैक्स निकालूंगा। इस तरह का ऑर्डर के अंदर पास किया जाता है। जब ये ऑर्डर पास हो जाएगा, चाहे नील का हो या उसमें एडिशन हो जाए, जैसे मैंने बताया पंद्रह लाख की अभी, उसके बाद ये मैटर, इस सेक्शन का मैटर खत्म हो जाता है, फिर वो आगे अपील में जाएगा अगर एडिशन हुई तो। मेरी एक्सपर्ट ओपिनियन दोस्तों, मैं हमेशा चाहता हूं कि आपको अपनी तरफ से बताऊं, क्योंकि इनकम टैक्स के केस बहुत कराए मैंने, बहुत ज़्यादा बड़े बड़े लेवल पे कराए, सर्च एंड सीजर के केस बहुत बल्क में कराएं, और जितना भी सर्च एंड सीजर के अंदर होता है काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस मिलता है। अब आपको बताऊंगा आपने क्या ध्यान रखना है, जैसे आपके पास इनकम टैक्स का नोटिस अगर आ जाए तो आप उन चीज़ों को फॉलोअप कर ले। बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, रट लेना अच्छी तरह से। अपनी ईमेल आईडी, फ़ोन नंबर और करेक्ट एड्रेस जरूर चेक करें अपने income tax e filing portal पे जाके।
आपके पास मेल आएगा नोटिस का और मैसेज आएगा। अब कोरियर से नोटिस नहीं आते हैं दोस्तों, ध्यान रखिएगा। कुछ एरिया हैं जहाँ पे अभी भी ये फेसलेस नहीं हुआ है अभी, लेकिन ज़्यादा जगह फेसलेस हो चुका है और आपके पास जो ईमेल आईडी फ़ोन नंबर है इसी पर मैसेज आएगा कि आपका केस सेलेक्ट हो गया है। नब्बे परसेंट केस में लोगों को पता ही नहीं होता कि केस लगा हुआ है, क्या होगा बताऊंगा अभी इस केस में, तो ध्यान रख लें। अगर आए तो अपने आप कभी भी दोस्तों रिप्लाई फाइल ना करें। बहुत सारे लोगों को मैं केस कराता हूँ, जब अपील स्टेज पे या कोर्ट पे जाता हूँ मैं, लोग क्या करते हैं, सोचते हैं ये लेटर का आदान प्रदान है, उसने मेरे से पूछा प्रॉपर्टी के पेपर ले भैया, प्रॉपर्टी के पेपर लगा दिए मैंने। आपको इम्प्लीकेशन समझने पड़ेंगे कि अगर गलती कर दी आपने अपना आप रिप्लाई दे के, ऑनलाइन रिप्लाई चला गया और आपने कुछ गलत लिख दिया तो बहुत ही बड़े इंपैक्ट आएंगे। यूक्रेन रूस का देख ही रहे हो आप, अननेसेसरी लड़ाई चल रही है ऐसे। सारे डॉक्यूमेंट सबमिट करने पड़ेंगे, ऑनलाइन डॉक्यूमेंट और एक्सप्लेनेशन। यहाँ पे लोग क्या कहते हैं, इग्नोर कर देते हैं, कहते हैं मैं तो जवाब नहीं दे रहा, देखते हैं क्या होगा। अगर आपने इस लेवल पे डॉक्यूमेंट सबमिट नहीं करे तो आप आगे भी डॉक्यूमेंट सबमिट नहीं कर सकते हो, बहुत दिक्कत आती है। आईटीओ कहता है कि आपने फर्स्ट स्टेज पर डॉक्यूमेंट नहीं दिए, इनकम टैक्स ऑफिसर ने वेरीफाई नहीं करे और कोर्ट इसको वेरीफाई नहीं करेगा, वो केस दोबारा वापस भेजेगा आईटीओ के पास। तो इसका मतलब अगर यहाँ पे किसी ने केस नहीं कराया और आगे स्टेज पे मेरे पास आया तो उससे डबल फीस लगेगी। एक तो हायर अथॉरिटी के पास केस लड़ने की, फिर केस इसके बाद वापस जाएगा, ये वेरीफाई करेगा कागजों को, फीस एक असेसमेंट दोबारा होगा, तो डबल काम हो जाता है। अगर आपने रिप्लाई सबमिट नहीं करा, सोच रहे हो पड़ा रहने दो यार क्या होगा देख लेंगे, देखा जाएगा आगे, बहुत सारे लोग सोचते हैं यही देखा जाएगा, जिसको इसकी इम्प्लीकेशन नहीं पता। एक तो हाईएस्ट टैक्स रेट लग जाएगा, यानी कि पिछहत्तर परसेंट का टैक्स रेट पड़ता है अगर आपने रिप्लाई फाइल नहीं करा। अगर आप नहीं बताओगे कि मेरी क्या चीज़ है तो सरकार के पास पावर है, इनकम टैक्स के पास पावर है कि उस पर पचहत्तर परसेंट का टैक्स रेट लगाएगा। एग्जाम्पल के लिए अगर आपका एक करोड़ की बैंक में पैसा आया हुआ है, मैं हूँ मान लो मेरे बैंक में एक करोड़ रुपया आया हुआ है, मैं सीए हूँ, एक करोड़ में से मैंने अस्सी लाख खर्च करा हुआ है, लेकिन इनकम टैक्स वाला क्या करेगा, रिप्लाई फाइल नहीं किया मैंने, तो वो एक करोड़ को इनकम मान लेगा और उसके ऊपर पचहत्तर लाख का टैक्स लगाएगा, दस लाख रुपए का पेनल्टी लगाएगा, पिचासी लाख का टैक्स हो गया। यानी कि एक इंटरेस्ट नहीं काउंट किया मैंने इसमें भी, इंटरेस्ट काउंट करोगे तो पार हो जाएगा एक करोड़ भी है। तो अगर मैंने रिप्लाई फाइल नहीं करा तो मेरी एक करोड़ को वो मान लेगा कि इसकी अनडिस्क्लोज इनकम है, यानी कि दो नंबर की इनकम मान लेगा, खर्चे में देगा कुछ नहीं देगा, पूरे बैंक को जितना भी बैंक में पैसा आया हुआ है पूरा पूरा ऐड कर देते हैं इनकम टैक्स वाले, पावर है उनके पास। अब आपने अगर रिप्लाई नहीं फाइल करा, दिक्कत क्या आएगी, बीस परसेंट की टैक्स पेमेंट करनी पड़ती है अगर आप ऊपर अपील करना चाह रहे हो तो। आपने यहाँ केस नहीं कराया, आपने सोचा यार देखा जाएगा जो होगा, केस हो गया एक्स पार्टी, एक करोड़ का था इशू, पचहत्तर लाख का टैक्स लग गया। अब आपको अगर आगे बचना है, केस कराना है, बीस परसेंट पहले टैक्स पे करना पड़ेगा पचहत्तर लाख का, तब जाके आगे झगड़ा होगा, वरना बैंक अकाउंट अटैच हो जाएगा आपका, प्रॉपर्टी अटैच हो जाएगी, रिकवरी हो जाएगी, डबल ट्रिपल प्रॉब्लम आती है। मैं बहुत ही ज़्यादा उदास होता हूँ जब मैं देखता हूँ कि लोग इतने मेंटली डिप्रेस में आ जाते हैं, सुसाइड करने की सोचते हैं, बेमतलब में एडिशन हो जाती है, उनको पता नहीं होता बेचारों को, और वो बाद में परेशान हो जाते हैं कि टैक्स कहाँ से जमा कराएं। एक करोड़ की तो इनकम मिली थी, मान लीजिए मेरे केस में ही एक करोड़ के बैंक डिपॉजिट था, अस्सी लाख का मेरा खर्चा था, बीस लाख का तो मेरा प्रॉफिट ही है, बीस लाख में मेरी ड्राइंग भी होगी, मैंने पाँच छः लाख कमाया होगा। लेकिन यहाँ पे क्या हो रहा है, पचहत्तर लाख की डिमांड लेके घूम रहा हूँ, यानी कि सरकार मेरे से पचहत्तर लाख रुपए मांग रही है। सोचो कितना मेंटली मतलब प्रेशर रहता है इन चीज़ों का। और दूसरा दोस्तों, अगर आपने रिप्लाई फाइल नहीं करा तो पेनल्टी लगती है दस हज़ार रुपये की, यानी कि जितनी बार भी आपके पास नोटिस आया है, पाँच छः बार नोटिस इशू होते हैं, भैया डिटेल दे दो, जेंटल रिमाइंडर डिटेल दे दो, हम आपका एक्स पार्टी ऑर्डर कर रहे हैं, पाँच छः आएंगे, हर एक बार दस हज़ार की पेनल्टी है अगर आपने रिप्लाई फाइल नहीं करा। सब काम ऑनलाइन है, पहले हम जाते थे रिक्वेस्ट करते थे कि प्रॉब्लम है सर, ये है वो है, आ नहीं पाए, दिक्कत थी, हम बिजी थे। अब कोई दिक्कत नहीं दोस्तों, ऑनलाइन रिप्लाई फाइल करना है, कोई सुनवाई नहीं है। बैंक अकाउंट बता चुका हूँ, प्रॉपर्टी अटैच हो जाएगी अगर आपका एक्स पार्टी ऑर्डर हो गया, आपने सही से रिप्लाई फाइल नहीं करा, प्रोफेशनल की हेल्प नहीं ली। मोटा मोटा खर्चा जो मानता हूँ दोस्तों, अगर बेसिक है पच्चीस हज़ार से पैंतीस हज़ार का होता है, एक साल का इसमें टाइम लगता है, जो भी प्रोसीजर है पूरा नौ महीने का, पच्चीस से पैंतीस हज़ार का है गोस। इसमें एक चीज़ बता दोस्तों, बहुत सारे लोग मेरे पास केस लेके आते हैं, कहते हैं सर रिप्लाई तो फाइल करना है, दो हज़ार रुपये ले लो, तीन हज़ार रुपये ले लो, चार हज़ार रुपये ले लो। तो जब कभी भी आप इस तरह के केस किसी से कराएं तो पहले ये समझना कि क्या उसे ऑनलाइन असेसमेंट कराने का एक्सपीरियंस है या नहीं, क्या उसने उस इशू पे पहले कभी केस कराए हैं या नहीं, या दो चार हज़ार रुपये में दोस्तों ये केस कभी भी नहीं होंगे। तो ध्यान रखिएगा। और आप चाहे तो इसमें मेरी भी हेल्प ले सकते हैं, मेरे से कोई एडवाइस ले सकते हैं जैसे ही आपके पास नोटिस आए, लेकिन इसमें डिले नहीं करनी है और रिप्लाई अपना आप फाइल नहीं करना है। तो ये था दोस्तों income Tax का नोटिस। मैं फिर कह रहा हूँ, आपके पास किसी की कभी भी ये income Tax का नोटिस ना आए, मैं तो यही चाहूँगा, फिर भी अगर आता है तो इस बातों का ध्यान रखना है और अपने आप रिप्लाई फाइल ना करके किसी प्रोफेशनल की हेल्प लेनी है। मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी नीचे दी हुई है, आप मेरे से कॉन्टैक्ट करके एडवाइस दे सकते हैं और अपने केस भी करा सकते हैं। वीडियो पसंद आए दोस्तों तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन पे ऑल नोटिफिकेशन जरूर क्लिक कर देना और वीडियो को लाइक कर देना अगर वीडियो अच्छी लगी हो। और जितना हो सके दोस्तों अपने सर्कल में इस वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा। लोग जाने अनजाने में income Tax Notice को एक लेटर मांग लेते हैं आदान प्रदान वाला, किसी मेरे से पूछा ही तो है, इसका रिप्लाई अपना आप लेटर पे लिख के मैं दे देता हूँ, बाद में बड़ी बड़ी इम्प्लीकेशन फंस जाते हैं। जल्द मिलूंगा एक अच्छी वीडियो के साथ जो आपको और नॉलेज दे सके Financial Education पे। तब तक के लिए नमस्कार।